स्टूडेंट आज हम बात करेंगे लिंकेज एंड crossing over की। तो चलें सबसे पहले बात कर लेते हैं लिंकेज की और फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे crossing over को। अच्छा, लिंकेज की चलें डेफिनेशन बताने से पहले ये एक थोड़ी सी मैं आपको एग्जाम एक लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को फिर यहाँ पर एक बार एक्सप्लेन करूंगा मैं आपको लिंकेज समझाने के लिए। अब देखें, मिसाल के तौर पे ये एक होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयर है, ये एक दूसरा होमोलोगस क्रोमोसोम का पेयर है। चले हम कह देते हैं कि इसके ऊपर जो जीन लगे हुए हैं वो है कैपिटल ए कैपिटल बी, और इस पर जो जीन लगे हुए हैं वो है, कोई भी हम लिख देते हैं इसके ऊपर जो है वो small C capital C capital C है और स्मॉल सी, ये इसके ऊपर जो है वो जीन लगे हुए हैं। तो अब देखें, अब क्योंकि इसके ऊपर क्रोमोसोम पेयर की शक्ल में है तो इस वजह से ये ऑर्गेनिज्म क्या होगा, डिप्लॉइड होगा। ये क्या होगा, डिप्लॉइड है। अगर डिप्लॉइड है तो इसके पास क्रोमोसोम्स के पेयर कितने हैं, टू, और टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ क्रोमोसोम फोर हैं। तो इसका मतलब ये टू एन यानी एक डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म है। अब देखो, अगर इसमें गैमेट्स बनेंगे तो गैमेट्स बनने में एक तो ये हो सकता है कि इसके गैमेट्स इस तरह बने, गैमेट्स में क्रोमोसोम के नंबर कितने होंगे, टू होंगे। गैमेट में क्रोमोसोम के नंबर टू होंगे, क्योंकि हमें पता है डिप्लॉइड में जब गैमेट्स बनते हैं तो क्रोमोसोम्स के नंबर क्या हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं, मतलब वो एन हो जाते हैं, यानी टू हो जाएंगे यहाँ पर। तो अगर ये कैपिटल ए जो है, कैपिटल ए किसके साथ जा सकता है, कैपिटल ए और कैपिटल सी, ये एक गैमेट में चले गए। कैपिटल ए और कैपिटल सी ये एक गैमेट में चले गए। और दूसरा ये भी हो सकता है, दूसरा जो है यहाँ पर मैंने थोड़ा सा यहाँ पर एक इसको चेंज करूंगा, कैपिटल ए के साथ मैं यहाँ पर कैपिटल बी की जगह स्मॉल ए जो है यहाँ पर शो करूंगा। यहाँ पर क्या शो करेंगे, स्मॉल ए। तो इसके बाद देखें यहाँ पर एक गैमेट इस तरह का भी बन सकता है जिसमें स्मॉल ए किसके साथ चला जाएगा, स्मॉल ए चला जाएगा स्मॉल सी के साथ, स्मॉल ए चला गया स्मॉल सी के साथ। देखें, एक गैमेट बनने की पॉसिबिलिटी तो ये है, यानी कैपिटल ए जो है वो किसके साथ असॉर्ट कर ले? कैपिटल सी के साथ। और स्मॉल ए जो है वो किसके साथ करे? स्मॉल सी के साथ। तो दो गैमेट बनने की ये पॉसिबिलिटीज हैं। एक गैमेट इस तरह का बन सकता है और एक गैमेट इस तरह। लेकिन दो पॉसिबिलिटीज और भी हैं, और वो क्या है? वो ये है कि कैपिटल ए, ये जो कैपिटल ए है, कैपिटल ए रखने वाला जो क्रोमोसोम है, ये किसके साथ जा सकता है? जरूरी नहीं है कि ये कैपिटल सी के साथ, सी के साथ जाए। ये किसके साथ जा सकता है? ये स्मॉल सी के साथ भी जा सकता है। यहाँ पर ये स्मॉल सी के साथ। और इसी तरीके से यहाँ पर अगर आप देखें तो ये कैपिटल जो स्मॉल ए है ये किसके साथ जा सकता था? ये कैपिटल सी के साथ भी जा सकता था और जा सकता है। कैपिटल सी के साथ भी ये जा सकता है। तो अब देखें क्या है, इसी को तो हम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहते हैं। यानी एक जो क्या कहते हैं, एक जीन जो है वो इंडिपेंडेंटली क्या कर सकता है, असॉर्ट करता है। मतलब ये ए जो है वो कैपिटल सी के साथ भी जा सकता है, स्मॉल सी के साथ भी जा सकता है, और स्मॉल जो ए जो है वो कैपिटल सी के साथ भी जा सकता है और स्मॉल सी के साथ भी जा सकता है। दोनों ये पॉसिबिलिटीज यहाँ पर हैं। तो बात ये है कि ये एक, ये इसके साथ चला गया, ये इसके साथ चला गया। इसकी रीजन क्या थी? क्योंकि ये जीन अलग-अलग क्रोमोसोम पर मौजूद थे। कैपिटल ए अलहदा क्रोमोसोम पर मौजूद था, कैपिटल सी अलहदा क्रोमोसोम पर मौजूद है, स्मॉल ए एक अलहदा क्रोमोसोम पर मौजूद है और स्मॉल सी एक अलहदा क्रोमोसोम पर मौजूद है। अब आप देखें, अगर कंडीशन इस तरह की होती, अगर कंडीशन इस तरह की होती है जो मैं आपको अब बता रहा हूं, अगर ये ऑर्गेनिज्म के पास यही क्रोमोसोम इस तरह मौजूद होते, कैपिटल ए, कैपिटल ए और कैपिटल सी ये एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद होते और स्मॉल ए और स्मॉल सी ये एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद होते। अब जब अगर ये एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद होते दोनों जीन, तो ज़ाहिर सी बात है अब जब गैमेट्स बनते, जब इसके गैमेट्स बनते तो क्या होता, कैपिटल ए जो है वो कैपिटल सी ही के साथ जाता और स्मॉल ए जो है वो किसके साथ जाता, अनलेस crossing over अगर नहीं होती तो स्मॉल ए जो है वो किसके साथ जाता, स्मॉल सी के साथ ही जाता। यानी कैपिटल ए जो है वो कैपिटल सी के साथ, कैपिटल ए जो है वो किसके साथ रहता, कैपिटल सी के साथ ही रहता, और जो स्मॉल ए है, स्मॉल ए स्मॉल सी के साथ ही रहता, वो कहीं दूसरे इस तरीके से इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं करते। यहाँ तक अगर आपको बात समझ आई तो अब मैं आपको बता सकता हूँ कि ये Gene Linkage होता क्या है। बेसिकली जो एक क्रोमोसोम पर डिफरेंट जो एक, एक क्रोमोसोम्स पर जो डिफरेंट जीन्स होते हैं उनका एक साथ रहना जो है वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है लिंकेज। अब देखो इन ए और सी का इस वक्त लिंकेज है क्योंकि एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद है तो ये इनका एक लिंकेज है। स्मॉल ए और स्मॉल सी ने भी क्योंकि एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद हैं तो इन्होंने क्या बनाया हुआ है, इन्होंने बनाया हुआ है अपना लिंकेज। चलें अब आ जाते हैं आपकी बुक में लिंकेज को किस तरीके से बताया गया है। तो सबसे पहले तो देखें लिंकेज की, Gene Linkage की डेफिनेशन है। The phenomenon of staying together of more than one gene on same chromosome is called gene linkage. Phenomenon कह सकते हो या आप टेंडेंसी भी कह सकते हो इसको। Tendency of staying together of, of more than one gene on the same chromosome is called gene linkage. मिसाल के तौर पे ये क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है और इस क्रोमोसोम पर जो है ये जीन है, A B C D E, ये क्या है, ये जीन है इस क्रोमोसोम पर। अब इन जीन्स का मोर देन वन जीन जो है, ये आप देख लें मोर देन वन जीन है, तो इन जीन का एक क्रोमोसोम पर जो एक साथ रहने की इनकी जो टेंडेंसी है, इनका जो रुझान है एक साथ रहने का एक क्रोमोसोम पर, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं Gene Linkage. उसके बाद, अ, जो है वो gene located on same chromosome that, that tend to be inherited together in genetic crosses are said to be linked gene. मतलब कहता है लिंक जीन किसको कह रहे हैं, ये तो हम लिंकेज कह रहे हैं इनके एक साथ रहने की टेंडेंसी को, एक साथ रहने का जो इनका रुझान है या इनकी जो टेंडेंसी है उसको तो हम Gene Linkage कह रहे हैं, लेकिन इन जीन्स को हम क्या कहेंगे? इन जीन्स को हम कहेंगे linked gene. तो gene located on same chromosome, मिसाल के तौर पे ये A B C D E आप देखें ये एक ही क्रोमोसोम पर ये तमाम जीन मौजूद हैं। They tend to be inherited together in genetic crosses, मतलब जब आप जेनेटिक क्रॉसेस कराते हैं, जिस तरीके से यहाँ पर मैंने एक जेनेटिक क्रॉसेस कराने में ये गैमेट्स बनाए हैं, ये मैंने क्या बनाए? गैमेट्स बनाए। तो आप देखें ये इन्होंने एक साथ इनहेरिट किया है, कैपिटल ए ने कैपिटल सी के साथ, स्मॉल ए ने स्मॉल सी के साथ इनहेरिटेड, इनहेरिट किया है। तो मतलब ये कि जो linked gene होते हैं वो क्या कर सकते हैं, वो क्या करते हैं, एक साथ इनहेरिट करते हैं जेनेटिक क्रॉसेस में। In genetic crosses are said to be link gene. ऐसे जीन को हम क्या कहते हैं? linked gene कहते हैं, जो एक ही क्रोमोसोम पर मौजूद हों और जब हम जेनेटिक क्रॉसेस कराएं, गैमेट्स बनाएं, आगे ऑफ स्प्रिंग में उन्हें ट्रांसफर करें तो वो एक साथ ही क्या हों, आगे ट्रांसफर हों। इसके बाद if genes are linked on autosomes their linkage is called autosomal linkage. आपको पता होगा कि हमारे पास कुछ क्रोमोसोम्स के पेयर ऐसे होते हैं जो मेल और फीमेल में सेम होते हैं, जिनको हम कहते हैं ऑटोसोम्स। अगर हम बात करें ह्यूमन बीइंग की, तो ह्यूमन बीइंग के पास मिसाल के तौर पे जीन का एक पेयर ये है, होमोलोगस क्रोमोसोम का एक पेयर ये है, दूसरा पेयर ये है, तीसरा पेयर ये है। टोटल ऐसे कितने पेयर होते हैं? टोटल ट्वेंटी थ्री पेयर होते हैं। ट्वेंटी थ्री पेयर में से ट्वेंटी टू ऑटोसोम्स होते हैं और ट्वेंटी थर्ड वाला क्या होता है? ट्वेंटी थर्ड वाला जो है वो सेक्स क्रोमोसोम होता है। अब मिसाल के तौर पे अगर जीन मौजूद हैं क्रोमोसोम नंबर टू पर, तो क्रोमोसोम नंबर टू पर जो linkage group है, क्रोमोसोम नंबर टू का जो linkage group है उसे हम autosomal linkage कहेंगे, क्योंकि ये जो linkage group है ये कहाँ मौजूद है? ये ऑटोसोम्स पर मौजूद है, तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे autosomal linkage. उसके बाद if genes are linked on sex chromosome, ये क्या है? ये सेक्स क्रोमोसोम है। अगर इस सेक्स क्रोमोसोम पर जीन लिंक है, जीन का लिंकेज कहाँ मौजूद है? इन सेक्स क्रोमोसोम पर मौजूद है, तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे sex linkage. जो ऑटोसोम्स पर मौजूद हैं वो autosomal linkage है और जो सेक्स क्रोमोसोम पर मौजूद हैं वो है sex linkage. अच्छा, उसके बाद all link gene found on same homologous pair of chromosome form a group known as linkage group. अब आपको पता है कि होमोलोगस क्रोमोसोम मॉर्फोलॉजिकली जो सिमिलर पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम। अब ह्यूमन का अगर हम एक होमोलोगस क्रोमोसोम ले लेते हैं, ये एक ह्यूमन का होमोलोगस क्रोमोसोम है, ये एक मिसाल के तौर पे ह्यूमन का होमोलोगस क्रोमोसोम है। आपको पता होगा होमोलोगस क्रोमोसोम में से एक क्रोमोसोम हमें अपनी मदर की तरफ से मिलता है और एक क्रोमोसोम कहाँ से मिलता है? अपने फादर की तरफ से मिलता है। अब इन होमोलोगस क्रोमोसोम पर जो जीन के पेयर होते हैं, मिसाल के तौर पे ए बी सी, यहाँ पर भी स्मॉल है। अगर मैं इसके रेसेसिव अलील इसकी अल्टरनेटिव फॉर्म लिखना चाहूँ तो स्मॉल बी और स्मॉल सी। अब कहता है all link gene found on same homologous chromosome, यानी एक होमोलोगस क्रोमोसोम पर जितने भी लिंक जीन है, एक तो ये लिंक जीन है और ये भी देखें क्या है, ये लिंक जीन है। तो all link gene found on homologous pair of chromosome form form a group known as link group, यानी एक पूरा ग्रुप बना लेते हैं और इस ग्रुप को हम क्या कहते हैं, इस ग्रुप को हम कहते हैं लिंक ग्रुप। मतलब होमोलोगस पेयर पे यहाँ पर एक क्रोमोसोम की बात नहीं हो रही है, लिंकेज जो linkage जीन थे या जो लिंक जीन थे उसमें जो है वो एक क्रोमोसोम की बात हो रही थी, यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर की बात हो रही है। यहाँ पर किसकी बात हो रही है, पेयर की बात हो रही है। पेयर पर जितने भी linkage जीन का जो ग्रुप मौजूद है, जितना भी ग्रुप मौजूद है उसको हम क्या कह रहे हैं, जितने भी पेयर जीन पे ग्रुप है इसको हम कह रहे हैं linkage group. तो what is linkage group? All link gene found on homologous chromosome, यानी जितने भी लिंक जीन है इसके, इस क्रोमोसोम के भी लिंक जीन और इसके भी लिंक जीन, दोनों के दोनों के लिंक जीन को मिलाकर जो है हम क्या कह रहे हैं, इसको हम कह रहे हैं link group. This is called link group. अच्छा, इसके अलावा अब लिंक ग्रुप के हवाले से आप ये भी कह सकते हो कि जो लिंक ग्रुप होता है, so the number of linkage group in an organism are equal to the number of homologous chromosome of an organism. यानी जो linkage group है, linkage group is equal to number of homologous pair of organism. हम मिसाल के तौर पे देखें, ड्रोसोफिला जो होती है, फ्रूट फ्लाई जो है, फ्रूट फ्लाई के पास होमोलोगस क्रोमोसोम कितने होते हैं? Four, one two three four. Homologous chromosome कितने हैं? फोर हैं। अब इन फीमेल जो ड्रोसोफिला है या मेल होमोलोगस क्रोमोसोम कितने हैं? फोर हैं। अब मिसाल के तौर पे मैंने फीमेल का कैरियोटाइप ड्रा किया है, तो अब इस पे अगर क्रोमोसोम फोर हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर फोर हैं, तो फिर क्या होगा, इसके ऊपर जो है वो लिंक जीन भी का ग्रुप भी जो है वो कितना होगा, लिंक जीन का ग्रुप भी फोर होगा। क्योंकि हमने हम कह रहे हैं कि basically linkage group, linkage group हम किसको कह रहे हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम पर जितने भी लिंक जीन है मौजूद हैं उसको हम linkage group कह रहे हैं। अब मिसाल के तौर पे ह्यूमन के पास क्रोमोसोम, होमोलोगस क्रोमोसोम अगर 23 हैं तो linkage group भी कितना होगा, linkage group भी 23 होगा।
अब ड्रोसोफिला के पास होमोलोगस क्रोमोसोम फोर है तो linkage group भी क्या होगा? फोर होगा। पी के पास, पी प्लांट के पास होमोलोगस क्रोमोसोम फोर है, सेवन है, तो उसका linkage group भी क्या होगा? सेवन होगा। तो मतलब जितना linkage group और homologous chromosome are equal to each other. अच्छा, इसके बाद एक और बात आपने जो याद रखनी है linkage group के या linked gene के हवाले से, the link gene tend to be inherited together in offspring, यानी इन ऑफस्प्रिंग के अंदर linked gene जो है वो क्या करते हैं, इनहेरिटेड टुगेदर, यानी ए सी ए linked gene है तो ये ऑफस्प्रिंग के अंदर क्या होंगे, कैपिटल ए कैपिटल सी, ये एक साथ ही जाएंगे, स्मॉल ए स्मॉल सी जो है वो ऑफस्प्रिंग के अंदर क्या जाएंगे, एक साथ जाएंगे। So usually they do not show recombination, तो ये रिकॉम्बिनेशन शो नहीं करते। रिकॉम्बिनेशन कैसे शो कर सकते थे, अगर कैपिटल ए स्मॉल सी के साथ चला जाता और स्मॉल ए जो है वो किसके साथ चला जाता, कैपिटल सी के साथ चला जाता, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं री रिकॉम्बिनेशन, यानी इनका क्या हो जाता है, ये रिकॉ एक नया कॉम्बिनेशन, न्यू कॉम्बिनेशन बन गया ना, क्योंकि कैपिटल ए कैपिटल सी तो पहले ही कॉम्बिनेशन पेरेंट्स में था, अब ये जो कॉम्बिनेशन बनता है ये नया कॉम्बिनेशन बनता है, तो इसको हम क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेशन। तो रिकॉम्बिनेशन जो है वो नहीं आता किसके अंदर, ऑफस्प्रिंग के अंदर, and do not assort independently, और ये इंडिपेंडेंटली असॉर्ट नहीं करते। इस वजह से so ideal Mendelian ratio of independent assortment is deviated, यानी मेंडल ने जो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट की वजह से मेंडल ने जो रेशो निकाला था वो रेशो क्या था, मेंडल ने रेशो निकाला था nine raise to three three nine is to three three one. अब नाइन हमें पता है कि जो ऑफ स्प्रिंग आए थे जब हमने क्रॉस कराया था, डाई हाइब्रिड क्रॉस कराया था, तो नाइन जो है वो राउंड येलो आए थे, तीन जो है वो राउंड ग्रीन आए थे, और जो है वो तीन जो थे वो आए थे बेसिकली रिंकल्ड येलो, और एक आया था कैसा, ग्रीन और रिंकल्ड। अब इसमें क्या था, इसमें ग्रीन और रिंकल्ड जो था वो पेरेंटल कॉम्बिनेशन था, इसमें ग्रीन और रिंकल्ड क्या था, पेरेंटल कॉम्बिनेशन था, क्योंकि इसके पेरेंट्स के अंदर भी ये कॉम्बिनेशन हमें मिल रहा था, यानी इसके पेरेंट्स के अंदर B P one generation, P generation में और उसके बाद एफ वन जनरेशन में ये हमें जो है वो रेशो मिल रहा था, ये राउंड येलो और ग्रीन रिंकल्ड ये हमें मिल रहे थे पेरेंटल जनरेशन में। लेकिन राउंड ग्रीन और राउंड येलो ग्रीन और रिंकल्ड येलो ये जो अगर है तो इसको हम कहेंगे न्यू कॉम्बिनेशन। ये क्या था? ये न्यू कॉम्बिनेशन था, या इसको आप रिकॉम्बिनेशन भी कह सकते हो। तो ये अगर लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट अगर नहीं होती है और जो लिंक जीन होते हैं, अगर जीन आपस में लिंकेज करेंगे, टाइटली लिंक होंगे, तो आपको ये रेशो नहीं मिलता, ये रेशो नहीं मिलता, सही है ना। आपको हर तीन में, हर, हर चार में से तीन जो है वो थ्री रेशो वन मिलता, थ्री वन मिलता आपको। अगर पेरेंटल ही कॉम्बिनेशन मिलता, अगर टाइटली लिंक जीन होते आपको जो है वो क्या होता है, ये nine raise to three three ratio one नहीं मिलता। तो इसी को हम कहते हैं कि अगर लिंक जीन होंगे तो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट भी नहीं होगी और हमें रिकॉम्बिनेंट भी नहीं मिलेंगे। तो चलें अब नेक्स्ट टाइम जो है वो हम डिस्कस करेंगे डिटेक्शन ऑफ Gene Linkage. हम कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं कि कितने, कौन से जीन जो है आपस में लिंक हैं, और फिर हम उसके बाद मॉर्गन के एक्सपेरिमेंट को भी जो है वो डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।